In theory में compulsory है, in out of 70, 40% compulsory है, assignment में सब लोग अच्छा किया होगा, out of 30 marks 40% है, out of 70, 28, 28 minimum है, कोई डरना का जरूरी नहीं है, out of 70, easily multiple choice में 20 marks में आपको experience है, असान से आजाएगा 20 marks, then short answer में थोड़ा informative answer होगा, then application oriented, अभी दासजी बतादिया, there are two question है, two question है, whatever you mug it up or gramming up, that is not going to solve your purpose, अपना idea लिगधिया, अपना teaching experience का idea है, except science subject only problem होगा, otherwise अपना knowledge, अपना language में अच्छा लिग सक्ता, easily you can get out of 20, not less than minimum 10 marks, that means getting out of 70, 28 marks is very, very easy. But as a teacher, you can score very good marks, I am telling those who are having some kind of fear, हम एग्जाम लिग सक्ता, नहीं लिग सक्ता, क्या होगा, आईसा मैंड में कोई fear साहिको ओड़ना जरूरी नहीं है, as per as answer sheet is concerned, answer sheet में total number of pages है, previously 28 pages है, अभी आप लोग teachers है, जादा बोलना पडेगा, कभी कभी लिगना, आँसो जादा लिगना का आपको मन वोगा, इसलिए अमरा Honorable Chairman साहब है, अभी 4 page increase कर दिया answer sheet का, number of pages, अमरा routine exam में 28 pages है, अभी 32 pages कर दिया, this is the answer sheet, this is the answer sheet, what Mr. Prasad is showing, you can, all of you can see the answer sheet. Second question है, answer sheet में, this is the main answer sheet, there is no additional answer sheet, only एकी single answer sheet है, आपको answer 32 page ही के अंतर आणा पड़ता, you, all of you must answer within 32 pages only, we have multiple choice, आसान से 20 महा से इसको जादा page जरूर ही नहीं है, यी सिलीप, we have calculated accordingly, whatever you write, it cannot exceed more than 32 pages, don't ask any kind of additional answer sheet. Now, मेरा कुलीग है, Mr. Mahapatera has come, एक बार, एक बार इस बात को मैं दुबारे आप से साजा करना चाहूंगा, answer sheet में 32 page हैं, और दूसरा answer sheet नहीं मिलेगा, आपको अपने सारे प्रश्णों का उत्तर, इन ही 32 प्रश्णों में लिखना है, अगर आपने अपना answer इंद में नहीं लिखा, तो आपको दूसरा answer sheet नहीं मिलेगा, इसलिए कई बाद हमारे बच्चे एक एक लाइन छोड़के लिखते हैं, आप शिक्षक हैं, ऐसा न करें, जो निर्देश दिये गया हैं, उसको ध्रान से पढ़िए, और आपका ये column जो है, इसमें आपको बड़े ध्यान से भरना पड़ेगा, अपना details, तो इसमें कोई गलती न हो जाए, इसलिए आप इसको ध्यान से देख करके, और एक एक को भरिएगा, इसमें अगर कोई गलती रह गई, तो आपका जो अंग तालिका बनेगी, उसमें ग प्रिश्ट, आपके answer sheet से अलग किया जाना है, और हम लोग इसको एक जगर इस पर अपना confidential number डाल करके, कहीं दूसरे राज जी में भेजेंगे जाचने के लिए, इसलिए फिर दुबारे मिलाने में बहुत मुश्किल होगा, इसलिए आप अपना सारा data बड़े ध्यान से जाना है, इसलिए अगर इसमें कोई गलती हो गई, कोई चूक हो गया, तो दुबारे सही करने का मौका नहीं होगा. Sir हमारे साथ महापातरा जी है, मैं इंसे ये निवेदन करूंगा कि आप थोड़ा ये बताएं, ब्लीस तेल एसे लिए बटाएं, ब्लीस तेल एसलिए फ्लाइम और गविदे वह थी तो गई पर चूकिल हमें, इसलिए प्लीट राओ नाम लिए अट इसलिए विए इसलिए which you can see that after seeing this sample you can fill your details on the front side और इसके अलावा भी यह जो back side है मैं इनसे अनुरोज करूँगा जरह आप यह दिखाएं ताकि सभी को पता लगे back side जो है वहाँ पे sample है जिसमें already कैसे अपना नाम लिखना है कैसे विशाय का लिखना है कैसे आपने enrollment number लिखना है कैसे center का code लिखना है कैसे subject का code लिखना है like 501 है आपका तो आप 501 लिखेंगे 5 को आप blacken करेंगे फिर 0 को blacken करेंगे फिर 1 को blacken करेंगे तो इस तरह से यह OMR seat है और यह सारे scanning होगा इसके next page जो है front page का उस पे सारे आपके instructions लिखे हुए यह आप देखें left side में यह सारे instructions लिए हुए इनी instructions को पढ़ना है तो महापातर जी दरह आप बताए इस पे कि that what time they will be given this answer sheet and how they have to go about this आप प्रसाथी तो पहले सारा describe कर चुके हैं तो भी answer book का हमारा guideline है guideline में answer book guideline में जो answer book देने का जो अमने प्राभधान है जो लिखा हुआ है उसमें 15 minutes पहले बच्चों को distribution हो जाना चाहिए 15 minutes का time उनको बच्चों को मिलना चाहिए तो टीचर को आदा गंटा पहले आदा गंटा पहले 30 minutes ओके उन्टेन टीचर है जो learner है DLA course का उनको examination hall में examination का time हमारा 2.30 का है तो 2.15 तक उनको मिल जाना चाहिए answer book और जो invigilator है उनको एक orientation थोड़ी दो मिन्टे पांक्स मिन्टे के लिए उनको तोड़ी गाइड कर दे कि कैसे बरें उसको तीन स्यार important issue है एक तो learners का नाम है वो correctly लिखे और दूसरा इसका role number है मापातर जी पहले प्रस ले ले लेते हैं जी बताइए हालो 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 जी बोलिए जी और मेरा एड़ी जीवान उर्दू है जी और मेरा एड़ी में इंगलीश और हिंदी आया है जी स्क्रिप्त मेरा माधरी जी ब़ूर में उर्दू में ही सही होता क्यों है अंचे तरिकते हो है अप तो बड़ी अच्ची हिंधी है तुर में ही सक। आघी ता कुगा में ही generations यह कुगा की लेकि हृ Ohh जैंड प्रोवेजन नहीं किया है अगली बार करेंगे वैसे आप अपनी परीशा उर्दू में लिखियेगा आगे चलिए आप मापात्र जी आप कंटीनियू करें आप आपको मैं जैसे बता रहा है कि तीन चार जो इनफोर्मेशन है वह आपको उसके उपर ज्यादा ध्यान देना है एक तो आपना रोल नंबर है जो आपको आइकार मिला उसमें लिखा हुआ है एन्रोल्मेंट नंबर और यहां पर किर्वीसकि तीक हाऊे तो दोनों एकी जीज रोल नंबर और अन्रोल्मेंट नंबर साही लिखना है इसकी बाद आपको जो इसेंक स्यल्टना भी plugging वह निर्ट मेरैस के साथ कर दिना, वह अर्द ही क्झा सबकान depends.. जर्फ पेंड या जो ब्लू पेंड हो आपको अपको cercle को आपको भरना है और बाकि आपका जो left-hand side part one मे दिया है वे details उसको आप पुझे से subject कोड है जो आप आपका is the day and date of examination है आप क्यों सी language में answer दे रहो सुपोज आपने हिंधीterm अपने अडिमिशन लिया है लेकिन आप इंगलिस मेडियों में आंसर देना चाहते हो आप दे सकते हैं आप उसमें लिख दीजेगा आप किस लांग्वेज में आंसर दे रहे हो तो कि हमने उसी हिसाब से उसी टीचर जो इवालुएटर है उनको हम दे सके जो इंगलिस का इव जी बहुत बहुत धन्यवाद महापातरा जी इन्होंने पूरी चीजे आपको समझाया है और इसकी सूचना आपके जो हॉल टीकेट है उस पे भी है कि आपका अनुक्रमांग क्या है? जैसा कि महापातरा जी बता रहे हैं, जो इन्होंनननमर हम जब कहते हैं, जब आप प्रवेश लेते हैं, आमिशन लेते हैं तो वह इंडोल्मेंन